तो sidnaaz के फैंस के लिए है एक बहुत ही हार्ट ब्रेकिंग न्यूज़ कि सिद्धार्थ और शहनाज में हो गया है बहुत ही बड़ा सा झगड़ा, जैसा कि आज आप देखने वाले हैं। और हम जो sidnaaz के फ़ैन हैं, हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि सिद्धार्थ और शहनाज कभी भी लड़ें या वो एक दूसरे से बात नहीं करें। जब वो एक दूसरे के साथ होते हैं तो हम sidnaaz के जो फ़ैन हैं, हम बहुत ही खुश हो जाते हैं और हमें बहुत ही अच्छा लगता है। और आगे मैं आपको बता रही हूँ कि इन दोनों में झगड़ा हुआ क्यों है, क्योंकि प्रेस ने कुछ ऐसे सवाल पूछे हैं, इतने तीखे सवाल पूछे हैं शहनाज से, और उन्होंने बार बार ये कहा है कि आप जो सिद्धार्थ के साथ रहती हैं, जो आपकी फ्रेंडशिप है, जो आपका लगाव है, आ, क्या वो किसी तरह का गेम है, वो आपका गेम प्लान है। और इसी तरह के बहुत सारे और भी सवाल किए गए हैं, जिसके कारण शहनाज हो गई हैं बहुत ही ज़्यादा दुखी और परेशान। और इस पर सिद्धार्थ ने उन्हें कह इस पर सिद्धार्थ ने उन्हें कहा है कि अब ये जाएगी मेरे बाद आसिम के पास, क्योंकि मैं तो हूँ इसका गेम। हालांकि शहनाज ने जब सिद्धार्थ को गेम कहा था मीडिया के सामने, तो वो सिर्फ इरिटेट होकर कहा था और वो सिर्फ एक मजाक था, ऐसा कुछ नहीं है। और सिद्धार्थ ने भी मजाक ही किया, बट शहनाज को लग गया है बहुत बहुत ज़्यादा बुरा, क्योंकि मीडिया के सामने सिद्धार्थ ने उन्हें ये कहा है और उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आया है। और इसी कारण से उन दोनों के बीच में हुआ है बहुत ही ज़्यादा झगड़ा, जो कि आप और हमें देखना, sidnaaz के फैंस को देखना बिल्कुल भी नहीं पसंद आने वाला है। पर टेंशन मत लीजिए आप, क्योंकि सूत्रों के हवाले से आज खबर है कि दोपहर में दोनों गार्डन एरिया में बैठे हुए थे और अपना फन टाइम स्पेंड कर रहे थे एक दूसरे के साथ। और हमें ये देखकर बहुत ही अच्छा लगने वाला है आज रात के एपिसोड में, लास्ट लास्ट में जब हम देखेंगे काफ़ी अच्छा लगेगा। तो ये था आज का वीडियो, आई होप कि आपको पसंद आया होगा। ऐसी ही खबरें फिर मैं आपके लिए लाते रहूँगी। Bye bye, love you.